सो ये गाइस वेलकम बैक टो मैं चैनल तो भाई आज मैं आपके लिए लाया हूँ बिग टेडी ओफ एस्यूवी हाँ यही नाम दिया गया इस कार को तो यह है स्कॉर्पियो एन्जाड एट एल कुछ इस टैप के दिखते कार की की फ्लिप की आपको प्रोवाइट की गई है अंदर पूश बटन स्टार्ट आता है लोग अनलोग बूट ओपन के बटन्स रेंड शुरू हती है 11.99 और टॉप मनों कीमत है 24 लेक एक शोरूम प्रैस की बात कर रहा हूं में यह और यह जो आप अभी कलर देख रहे हो यह है नैपली ब्लेक कलर रैड रोयल गोल्ड आपको दिखने मिल जाएगा इस कार के अंदर हाइट और विट फॉल्चुन से ज्यादा बढ़ी है इस कार की कर की फ्रंट लुक की बात करें तो आपको न्यू महिंद्रा का लोगो तो यह है ड्यूल चिंबर हैड लाइट विद लेड डी डी रल लेड बल्ब विद फ्रं साइज बहुत ज्यादा है फॉल्चुनर और ग्रॉस्टर से भी ज्यादा साइज है इस की कि आए बढ़ेट उपन करके दिखते हैं इंजिन तो यह है 6-speed automatic diesel engine जो की produce करेगा 172bhp 400nm का torque इंसुलेशन सीट प्रोवाइड की गई है यह top model है तो भी इसके अंदर आपको hydraulic stars देखने नहीं मिलेंगे आपको हाथ से ही करना पड़ेगा front से car काफी bold and muscular दिखती है car की dimensions की बात करें तो length है 4.6 meter, width है 1.9 meter और height है 1.8 meter और अगर ground cranes की बात करें तो आपको 187 mm का ground cranes दिखने मिलेगा scorpion के अंदर tire size की बात करें तो 255 by 60, r 16, 16 inch की diamond का tailor wheel आपको दिखने मिलेगी front में disc brakes और rare में भी disc brakes प्रोवाइड के गए है foot rest driver side and co driver side request sensor आपको दिखने मिल जाएगा और यह big size में electrically adjustable ORVM return indicator फ्रेम लेस वाइपर है रेन सेंसिंग वाइपर है कि सिल्वल करण में roof rails sunroof और रेर लुक कार की कुछ ऐसे दिखती है बॉल्वो style tail light आपको दिखने मिल जाएगी scorpion की badging 4 explorer की badging 4 explorer means 4 by 4 reverse camera rare wiper और यहाँ पर आपको मिलेगी 100 लिटर की boot space 2nd और 3rd row fold करने पर 786 लिटर की boot space हो जाएगी कि सीट्स को fold करने के लिए कि इसको pull कीजिए और fold करने के लिए नीचे की side से इसे भी pull कर दीजिए तो काफी boot space हो जाएगा डो रेंडल अनफोल्ड करने के लिए उसे pull कीजिए कि स्पेर विल आपको नीचे की side पर देखने मिल जाएगा स्पेर विल एलोई विल में नहीं steel रिम में आपको देखने मिलेगा टायर साइज सेम रहीगी और यहां से बढ़ होगी आप डीजल फ्यूल टेंग केपेसिटी 57 लिटर और यहीं से आप एड ब्लू भर सकोगे आज़े पैसेंजर साइड दोर उपन करके दिखते हैं तो यहां पर आपको ड्यूल टॉन में इंटियर देखने मिलेगा ब्लैक एंट 10 इंटियर में आमरेस्ट विट टू कप होल्डर्स एड़ेस दिखने मिल जाएंगे बीच वाले पैसेंजर के लिए एड़ेस दिखने नहीं मिलेगा इस इवेंट्स विट्सी टैप चार्जिंग पोर्ट विंडो के कंट्रोल्स मिडल रो पे आपको 60-40 स्प्लिट रेशियो दिखने मिल जाएगा यहां से आप 60 रेशियो में फोल्ड कर पाओगे सीट्स अब और एंफोल्ड गन्ने के लिए इसे जेंट्ली उपर की साइड पुश कर दीजिए कैं थर्ड रोम एक्सेस करने के लिए सिम्पली इस बटन को नीचे प्रेस कीजिए और इसे अनफोल्ड कर दीजिए तो यहां से आप इसे लेक्सेस कर सकोगे थर्ड आपको देखने मिल जाएंगे इस कार के अंदर स्पीकर्स रेडिंग लैंप ग्रैब हैंडल कि अन्फोल्ड करने के लिए जेंटली उसे पुश कर दीजिए कि आए ड्राइवर साइट पैसेंजर दोर उपन करके दिखते हैं काफी प्रीमियम डैश्बोर्ट दिख रहा है और यहां पर आपको इलेक्ट्रिकल एज़ेस्टेबल सीट्स देखने मिलेंगे कि बिट बैक सपोर्ट बैक सपोर्ट आपको मैनुएली करना पड़ेगा कि पैडल्स कि इंजिन स्टास्टॉप बटन इस इवेंट्स करते हों ब्रेक पेर रखके इंजिन स्टास्टॉप बटन को पूश्च कीज़ें कि तो यह स्कॉर्पियो एन फ्लाइट बॉटम स्टेरिंग विद थ्री स्पोक पावर विंडो के कंट्रोल लॉक अनलोग के कंट्रोल ओवर्वेम के कंट्रोल ट्विटर एर्बैक्स कॉर्पियो एन जैडेट मॉडल के अंदर आपको सिक्स आयर्बैक्स देखने मिलेंगे आयार्वियम को ऐसा दिखता है का इन्स्रूमें लॉस्टर फुल डीजिटल इंस्रूमें लिट्रि आपको दिखने मिलेगा जो कि सो करेगा करएग आयबरेज ताइम डिस्टेंस ट्रैवल तक्र एया प्रस्टर मोनिटर और कई एडिशनल फीचर यह करेगा आपको यह board रस्टर है ह gittiought में मीडिया इंतेड़ कंट्रोल और राइट साइड में क्रूस कंट्रोल डेड़स देखने मिल जाएंगे आपको लएफ ने वाइपर के कंट्रोल और राइट साइड में हैड राइट्ड के Connectivity, Snapdragon, Processor इसके अंदर और भी बहुत सारी और भी बहुत सारी additional feature है इंफोटेंड में सिस्टम के अंदर तो यह है fully automatic climate AC with dual zone handbrake, manual handbrake और यह है 6-speed automatic transmission mode selector 4 low 4 high armrest के अंदर थोड़ी space, key रखने के लिए space, cup holder 2 USB-C type, hill hold, traction control reverse camera and front camera दोनों आपको दिखने मिल जाएंगे इस car के अंदर, cold glove box आपको दिखने मिल जाएंगा scorpion के अंदर scorpion की badging, 12 speaker, sony surround sound system मिलेगा आपको with dual subwoofer और यह है sunroof one touch साइज sunroof close हो जाएगी sunblind आपको manually करना पड़ेगा seat की कुछनिंग काफी अच्छी है safety features की बात करें तो six airbag, ABS, child safety, crash sensor, EBD, ESC, ISOFIX, child mounted, hill hold, hill descent, crash sensor और भी बहुत सारी safety features है scorpion के अंदर तो आपको scorpion कैसी लगी? कमेंट करके हमें ज़रूर बताईए अगर आप होते तो इसके बदले Tata Safari या Mahindra XV7 double हो लेते वो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताईए अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए